हरिओम। आज मैं कक्षा अष्टम का पाठ स्वामी विवेकानंद पढ़ाने वाली हूँ। स्वामी विवेकानंद एक महान हिंदू संत और नेता थे, जिन्होंने रामकृष्ण मिशन और रामकृष्ण मठ की स्थापना की थी। यह एक जीवनी है, जिसमें घटनाओं के माध्यम से स्वामी जी के जीवन पर प्रकाश डाला गया है। तो सबसे पहले हम लोग प्रस्तावना देखेंगे। प्रस्तावना है, जीवनी साहित्य की महत्वपूर्ण विधा है। किसी व्यक्ति के जीवन का चरित्र चित्रण करना ही जीवनी है। यह एक लोकप्रिय जीवनी है, जिसमें घटनाओं के माध्यम से स्वामी जी के जीवन पर प्रकाश डाला गया है। अब इसके मुख्य बिंदु इस प्रकार है। पहला बिंदु है, जब विवेकानंद जी छोटे थे तो उन्होंने अपने साहस से बंदर के सरदार पर विजय प्राप्त की। यहाँ इस कहानी का आरंभ एक घटना से होती है। लेखक यहाँ पर बताते हैं कि विवेकानंद जी का बचपन का नाम नरेंद्र था और जब वे छोटे थे तो बहुत शरारती थे, बहुत नटखट थे। तो वहाँ एक घटना से वे इस कहानी, इस जीवनी की शुरुआत करते हैं। वे कहते हैं कि एक बालक था नरेंद्र। एक दिन वह काशी विश्वनाथ मंदिर के परिसर में खेल रहा था। तभी वहाँ कुछ बंदर आए। बालक नरेंद्र के पास कुछ चने थे। उसने एक बंदर के बच्चे को चने दिखाकर अपने पास बुला लिया। जैसे ही बंदर के बच्चे ने चने खाने शुरू किए, बालक नरेंद्र ने नरेंद्र ने उसे पकड़ना चाहा। बंदर का बच्चा ची ची करके चिल्ला उठा। उसकी आवाज़ बंदरों के सरदार ने सुनी और वह उसकी रक्षा के लिए और वह उसकी रक्षा के लिए दौड़ पड़ा। सरदार लंबा, चौड़ा और भयानक था। यानी बंदरों का सरदार जो है वो लंबा, चौड़ा और भयानक था। उसे देखकर नरेंद्र भागने लगे। आगे आगे नरेंद्र भाग रहे थे और पीछे पीछे बंदरों का सरदार। नरेंद्र मंदिर के अंदर जा छिपे।
परंतु बंदरों का सरदार वहाँ भी पहुँच गया और वहीं खड़ा रहा। आखिर नरेंद्र किसी तरह भागते भागते गंगा नदी के किनारे जा पहुँचे और वे पानी में कूद गए। उन्होंने सोचा कि पानी में मैं रहूँगा तो फिर बंदर वो भाग जाएगा। वह काफ़ी देर तक पानी में तैरते रहे। जब नरेंद्र को लगा कि अब तो बंदरों का सरदार चला गया होगा तो वह किनारे पर आए। लेकिन क्या देखा कि पलक झपकते ही सरदार, बंदरों का जो सरदार है वो दांत किटकिटाते हुए नरेंद्र के सामने आ खड़ा हुआ। उसी क्षण नरेंद्र ने सोचा, जो डर गया वो मर गया। वो उसने सोचा नरेंद्र ने कि अब मुझे डरना नहीं है। उसने पास में पड़ा एक मोटा डंडा उठा लिया। वो भरपूर ताकत लगाकर सरदार को मारने ही वाला था कि वो डरकर भाग खड़ा हुआ। इस, इसी साहसी बालक नरेंद्र ने आगे चलकर स्वामी विवेकानंद के नाम से संपूर्ण विश्व में प्रसिद्धि पाई। उन्होंने सारे संसार को ज्ञान से आलोकित किया। यानी वो नन्हा बालक नरेंद्र आगे चलकर कौन बनते हैं? स्वामी विवेकानंद। और पूरे संसार को ज्ञान से, अपने ज्ञान से आलोकित करते हैं। स्वामी, दूसरा बिंदु है स्वामी विवेकानंद जी का जन्म और उस, उनकी प्रारंभिक शिक्षा। यानी उनकी जन्म कहाँ हुआ? जन्म कहाँ हुआ था? स्वामी विवेकानंद का जन्म अठारह ईस्वी में हुआ था। वे बचपन से ही होनहार दिखाई देते थे। उन पर यह कहावत चरितार्थ होती थी, होनहार वीरवान के होत चिकने पात। यानी बचपन से ही वो बहुत तेज बुद्धि के थे। उन्होंने अंग्रेजी स्कूल में शिक्षा पाई। उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में बीए की डिग्री प्राप्त की। उनके अंदर आध्यात्मिक भूख बहुत तीव्र थी, अतः वे ब्रह्म समाज के अनुयायी बन गए। उनका कंठ बहुत मधुर था, वो बहुत अच्छा गाते थे। अतः कीर्तन समाज में उनका बहुत सम्मान था, पर ब्रह्म समाज उनकी जिज्ञासा को शांत ना कर सका। वे सत्य की खोज में इधर उधर भटकने लगे। वो बहुत जिज्ञासु प्रवृत्ति के थे और उनकी खोज क्या थी? सत्य। सत्य की खोज में वो इधर उधर भटकने लगे। उन दिनों स्वामी रामकृष्ण परमहंस के प्रति लोगों में अत्यधिक श्रद्धा थी। नवयुवक नरेंद्र नाथ ने भी उनके सत्संग से लाभ उठाना प्रारंभ कर दिया। उन्होंने स्वामी रामकृष्ण परमहंस को अपना गुरु बना लिया। परमहंस जी की वाणी में अद्भुत आकर्षण शक्ति थी, जिसने नरेंद्र नाथ को अपने वशीभूत कर लिया। नरेंद्र नाथ उनके भक्त बन गए। यानी कि नरेंद्र नाथ के गुरु कौन थे? स्वामी रामकृष्ण परमहंस।
नरेंद्र की माता की इच्छा थी, तीसरा बिंदु में दिया हुआ है कि नरेंद्र की माता की इच्छा थी कि उसका पुत्र वकील बने। वे कभी नहीं चाहते थे उनकी माँ कि वो इधर उधर भटकता रहे, संन्यासी बने। वे क्या चाहती थी? वकील बनना, बनाना चाहती थी। नरेंद्र की माता की इच्छा थी कि उसका पुत्र वकील बने, पर उसका विवाह किसी अच्छे घर में हो। जब नरेंद्र नाथ ने स्वामी रामकृष्ण परमहंस के प्रभाव में आकर संन्यास लेने का निश्चय किया तो माँ को बहुत दुख पहुँचा। नरेंद्र नाथ की वैराग्य वृत्ति दिन प्रतिदिन बढ़ती ही गई। वे आध्यात्मिक ज्ञान की प्राप्ति के लिए हिमालय की ओर चले गए। वो सत्य की खोज और अपने आध्यात्मिक ज्ञान के लिए वो हिमालय की ओर निकल पड़ते हैं। वहाँ वे कई वर्ष तक रहते हैं। वहाँ वे तपस्या करते हैं, साधना करते हैं और सत्य की खोज में वे बहुत कष्ट झेलते हैं। यहाँ वहाँ वो भटकते रहते हैं। कभी कभी तो उनको तीन तीन दिन तक खाना भी नहीं मिलता था। कई बार तो वे ऐसे स्थानों पर सोए और उतना ठंड स्थानों पर नंगे बदन उनको सोना पड़ा था, जहाँ भयंकर सर्दी होती थी, फिर भी वो नंगे बदन वहाँ सोए। यानी सत्य की खोज में उन्होंने बहुत कष्ट उठाए। कितनी बार तो उनका सामना शेर, बाघ तथा दूसरे जानवरों से भी हुआ, लेकिन वो कभी भी अपने लक्ष्य से पीछे नहीं हटे। पहाड़ से उन्होंने हिमालय के बाद, वहाँ से तपस्या करने के बाद वे नीचे उतरते हैं पहाड़। पहाड़ से नीचे उतरकर उन्होंने सारे देश का भ्रमण किया। हिमालय से आने के बाद उन्होंने भारत के एक एक कोने का उन्होंने क्या किया? भ्रमण किया। वे लोगों को धर्म और नीति के तत्व का उपदेश देते थे। कई जगह उनकी खिल्ली उड़ाई गई, उनकी हँसी भी उड़ाई जाती थी, पर उन्होंने तनिक भी परवाह नहीं किया उन लोगों का जो उनका मजाक उड़ाया करते थे। धीरे धीरे उनकी ख्याति चारों ओर फैलने लगी। उन्हीं दिनों स्वामी जी को अमेरिका में होने वाले सर्वधर्म सम्मेलन का समाचार मिला। उसी समय जब वो देश में प्रचार कर रहे थे घूम घूम के, तो उनको अमेरिका में होने वाले सर्वधर्म सम्मेलन का समाचार मिला और वे तुरंत उसमें भाग लेने के लिए, सम्मिलित होने के लिए तैयार हो गए। हिंदू धर्म का उस, उनसे बड़ा ज्ञानी और वक्ता उस समय भारत में कोई नहीं था। भक्त मंडली की सहायता से वे अमेरिका जा पहुँचे। वहाँ पहुंचकर उन्हें ज्ञात हुआ कि अभी सम्मेलन होने में बहुत देर है। प्रतीक्षा के उनके ये दिन बहुत कष्ट से बीते। निर्धनता की यह दशा थी कि उनके पास ओढ़ने बिछाने तक के पूरे कपड़े ना थे, पर संतोष वृत्ति के कारण सब कष्टों को वो झेल गए। अमेरिका पहुँचे, लेकिन वहाँ कुछ दिनों के बाद धर्म सम्मेलन शुरू हुआ। इस बीच वे थोड़े कष्ट में रहे, लेकिन फिर भी उनमें क्या थी? संतोष वृत्ति थी।
इसलिए वे सारे कष्ट को सह गए। प्रतीक्षा की घड़ियाँ समाप्त हुई। सभी धर्माचार्य उत्सुकता से इंतज़ार कर रहे थे। किनका? स्वामी विवेकानंद जी का। सभी स्वामी जी अपने श्रीमुख से कुछ कहे। सारे विद्वान जितने भी वहाँ बैठे हुए थे, सब इंतज़ार कर रहे थे कि स्वामी जी क्या बोलने वाले हैं और वो क्या कहने वाले हैं। स्वामी जी ने वहाँ ऐसा पांडित्यपूर्ण ओजस्वी और धारा प्रभाव भाषण दिया कि श्रोता मंत्रमुग्ध हो गए। उन्हें यह विश्वास ही नहीं ना होता था कि पराधीन भारत का हिंदू ऐसा विद्वतापूर्ण भाषण भी दे सकता है। उनके भाषण सुनकर वहाँ के सारे लोग आश्चर्य में पड़ गए और सोचने लगे कि ये पराधीन भारत में भी ऐसे व्यक्ति हैं, इतने विद्वान व्यक्ति हैं। स्वामी स्वामी जी ने पश्चिम वालों को बताया, जहाँ गए थे वे अमेरिका, पश्चिम वालों को बताया कि कर्म को केवल कर्तव्य समझकर करना चाहिए, उसमें फल की इच्छा नहीं करनी चाहिए। यह बात उनके लिए बिल्कुल नई थी। स्वामी जी के भाषणों की प्रशंसा वहाँ के समाचार पत्रों में छपने लगी। उनकी वाणी में यह प्रभाव था कि सुनने वाले आत्मविस्मित हो जाते थे। स्वामी जी अमेरिका में करीब तीन साल तक रहे और वहाँ वेदांत का प्रचार करते रहे। इसके बाद वे इंग्लैंड चले गए। उनकी ख्याति वहाँ पहले ही पहुँच गई थी। वहाँ वेदांत, वहाँ ऐसे ऐसे वैज्ञानिक जो खाना खाने के लिए प्रयोगशाला ना छोड़ पाते थे, स्वामी जी का भाषण सुनने के लिए घंटों प्रतीक्षा करते रहते। यानी कि वहाँ के जो वैज्ञानिक थे और बहुत सारे ऐसे लोग थे जो बहुत व्यस्त रहा करते थे, वो भी स्वामी जी के भाषण को सुनने के लिए आते थे। वे करीब एक वर्ष वहाँ रहे। इंग्लैंड में वे एक वर्ष रहे। वहाँ के लोग स्वामी स्वामी जी द्वारा बताए वेदांत पर मोहित हो गए। उनके कई अंग्रेज़ शिष्य उनके साथ भारत भी आए और वहाँ उनके बहुत सारे अंग्रेज़ जो हैं, उनके शिष्य भी बन गए, उनके अनुयायी भी बन गए और उनके साथ वे सारे भारत भी आए। 16 सितंबर अठारह सौ छियानवे को स्वामी जी स्वदेश लौटने के लिए रवाना हुए। स्वामी स्वामी जी जब जहाज़ से कोलंबो में उतरे तो जनसाधारण ने जिस उत्साह और उल्लास से उनका स्वागत किया वह दर्शनीय था। लोग उनकी एक झलक पाने के लिए दूर दूर से मंजिलें तय करके आते थे। यानी कि स्वामी के विवेकानंद की ख्याति इतनी बढ़ गई थी कि लोग बहुत दूर दूर से उनके दर्शन के लिए आते थे, उनकी उनसे ज्ञान की बातें सुनने के लिए। स्वामी जी का रूप बड़ा ही सुंदर था। उनके व्यक्तित्व के बारे में यहाँ कहा गया है कि उनका जो रूप था बहुत ही सुंदर और भव्य था।
उनका शारीरिक गठा हुआ, शरीर गठा हुआ था। उनकी दृष्टि में चुंबकीय प्रभाव था। उनकी आँखों में एक प्रभाव था चुंबकीय, वो जो जिसे सभी को अपनी ओर आकर्षित करती थी। उनका मुखमंडल पर आत्मतेज की चमक थी। उनका स्वभाव अति सरल और व्यवहार अति विनम्र था। वे अंग्रेजी के पूर्ण पंडित और अपने समय के सर्वश्रेष्ठ वक्ता थे। वे अंग्रेजी के अतिरिक्त बहुत सारी भाषाओं के वो जानकार थे। जैसे वे संस्कृत जानते थे, Sanskrit, German, Hebrew, Greek, French आदि भाषाओं के वे अच्छे ज्ञाता थे। वे केवल चार घंटे सोते थे। प्रातः चार बजे उठकर जब ध्यान में लग जाते थे। कहा गया है कि 24 घंटे में स्वामी विवेकानंद चार घंटे ही सोते थे और पूरा दिन अपने ध्यान में लगे रहते थे और अपने ज्ञान का प्रचार में लगे रहते थे। वे भारतीयों को स्वतंत्रता प्राप्त करने के लिए प्रोत्साहित करते रहते थे। उन्होंने अपने एक भाषण में ऐसे ही विचार प्रकट करते हुए कहा था। उस समय हमारा भारत क्या था? पराधीन था और वे हमेशा भारतीयों को स्वतंत्रता के लिए प्रोत्साहित करते थे, उत्साहित करते थे। एक बार उन्होंने कहा था, प्यारे देशवासियों, पुनीत आर्यवर्त में बसने वालों, क्या तुम अपनी इस भीरुता से वह स्वाधीनता प्राप्त कर सकोगे जो केवल वीर वीर पुरुषों का अधिकार है? हे भारत निवासी भाइयों, अच्छी तरह याद रखो कि सीता, सावित्री और दमयंती, सीता, सावित्री और दम दमयंती तुम्हारी जाति की देवियाँ हैं। हे वीर पुरुषों, मर्द बनो और ललकार कर कहो कि मैं भारतीय हूँ, मैं भारत का रहने वाला हूँ। हर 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 एक भारतवासी, चाहे वो कोई भी हो, मेरा भाई है। ये इन्होंने कहा था। स्वामी विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना, रामकृष्ण मिशन की स्थापना कर इसकी शाखाएँ देश भर में खोल दी। इस संस्था का उद्देश्य लोक सेवा करते हुए वेदांत का प्रचार प्रसार करना था। यहाँ पर विवेकानंद जी अमेरिका में होने वाले धर्म सम्मेलन में भाग लेते हैं। फिर वे भारतीयों को स्वतंत्रता प्राप्त करने के लिए प्रोत्साहित करते हैं और फिर अंतिम बिंदु जो है, अंतिम दिनों में वे क्या करते हैं, दीन दुखियों की सेवा का बीड़ा उठाते हैं।
उन दिनों भारत में महामारी फैली हुई थी, एक बीमारी फैली हुई थी, महामारी फैली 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 हुई थी। स्वामी जी दीन दुखियों की सेवा का बीड़ा उठाया। उन्होंने ढाका, कलकत्ता और मद्रास में जगह जगह सेवाश्रम खोले। आध्यात्मिक परिश्रम करने के कारण स्वामी जी का स्वास्थ्य बिगड़ने लगा, यानी बहुत वो मेहनत करते थे, जिसके कारण अत्यधिक परिश्रम करने के कारण उनकी सेहत गिरने लगी, वे बीमार पड़ गए। वे अपने भक्तों से कहने लगे कि अब मेरे महाप्रस्थान का समय बहुत निकट है। चार जुलाई 1902 को वे एकाएक समाधि में लीन हो गए। सवेरे चार जुलाई 1902 को एक दिन ऐसा है कि वे समाधि में लीन हो जाते हैं, अपनी तपस्या में लीन हो जाते हैं और सवेरे दो घंटे समाधि में रहते हैं। दोपहर के समय शिष्यों को व्याकरण पढ़ाया उन्होंने। तीसरे पहर दो घंटे तक वेदों वेदों का उपदेश दिया। इसके बाद टहलने निकल गए। शाम को माला जपने के लिए समाधि में बैठ गए। फिर वो समाधि में बैठकर माला जपने लगे और उसी अवस्था में उन्होंने अपने शरीर को त्याग दिया और वे स्वर्ग चले गए। इस तरह उनका अंतिम सांस उन्हें अपनी समाधि में लिया। इस में बताया गया है कि कन्याकुमारी में समुद्र के मध्य बना विवेकानंद स्मारक उनकी स्मृति को संजोए हुए है। यानी कि विवेकानंद की स्मृति में कन्याकुमारी के समुद्र के मध्य में एक बहुत बड़ी मूर्ति बनाई गई है। उनकी स्मृति को संजोया गया है। वहाँ पर ऐसी, ऐसे मसाल प्रज्वलित कर गए हैं। वे ज्ञान की, यहाँ पर कहते हैं का लेखक कहते हैं कि स्वामी विवेकानंद जी ने अपनी विद्वता और अपने ज्ञान से ऐसी मशाल प्रज्वलित कर गए हैं जो संसार को सदैव आलोकित करती रहेगी, यानी संसार को हमेशा प्रकाशित करती रहेगी। यहाँ कुछ कठिन शब्द दिए गए हैं, जैसे परिसर का अर्थ है आँगन, साहसी का अर्थ है हिम्मत वाला, विश्व का संसार, प्रसिद्धि मशहूर, ख्याति, चरितार्थ का अर्थ है लागू होना, कंठ का अर्थ है गला, जिज्ञासा जानने वाला, मधुर का अर्थ है मीठा, वशीभूत का अर्थ है बस में कर लेना, भ्रमण, सैर, उत्सुकता, जानने की इच्छा, ख्याति का अर्थ है प्रसिद्धि, पांडित्यपूर्ण का अर्थ है विद्वता भरा, प्रतीक्षा का अर्थ है इंतज़ार, धारा प्रवाह का अर्थ है लगातार, बिना रुके, स्मृति याद। उसके बाद है लट्टू होना, मोहित हो जाना, महाप्रस्थान का अर्थ है स्वर्गवास, आत्मतेज, आत्मा का तेज, आलोकित का अर्थ है प्रकाशित, भीरुता का अर्थ है कायरता, डरपोक, आध्यात्मिक का अर्थ है आत्मा संबंधी ज्ञान, अत्यधिक यानी बहुत ज़्यादा, वैराग्य वृत्ति का अर्थ है संसार के सुखों से दूर होने की प्रवृत्ति को वैराग्य वृत्ति कहा गया है। आत्मविस्मृत का अर्थ है स्वयं का ध्यान न रहना, खो सा जाना। इसके बाद यहाँ कुछ प्रश्न दिए गए हैं। यहाँ ग्यारह प्रश्न दिए गए हैं और पाठ को देखोगे, वीडियो देखोगे और इस ये सारे क्वेश्चन को करने की कोशिश करोगे। मुझे आशा है कि ये पाठ तुम लोग को समझ में आ गया होगा। धन्यवाद।